नमस्कार मैं हो दिपिका, आप देख रहे हैं देश का सबसे भरोसे बंडिस्टल नीव शैनल वीके निव्स राजनीती में जब जब सचिन पाइलेट का नाम चर्चा में आता है, कॉंग्रस पार्टी में खेमेबाजी को हवा लग जाती है सचिन पाइलेट ने एक बाफ फिर अशोग गहलोथ के खिलाफ मोचा खोल दिया है, यहां तक की पाइलेट गहलोथ सरकार के खिलाफ अंशन भी करने जा रहा है दरसल 4500 करोड के घोटाले को लेकर सचिन पाइलेट ने अपनी ही पार्टी की सरकार को कटगरे में लाकर खड़ा कर दिया है सचिन पाइलेट ने मुक्मंत्री अशुक गहलोद पर कई सवाल खड़े कि उन्होंने कहा इस पूरे कारकाल में जो आरूप लगे वसंदा जी की सरकार पर वह आरब हम सब लोगों ने मिलका लगाए कॉंगेस पार्टिक नेताओं ने मैंने अद्दक्ष के नाते और तमांस अभी नेताओं ने और हमने ये जनता से वादा किया था कि भाजपा के और वसंदा जी की कारकाल में जो जो करॉप्शन के इशूज सामने आए हैं उसका हम परभावशाली तरीके से निश्पक्ष तरीके से जाज करवाएंगे और दोश्यों को सजा देंगे मैंने कभी भी प्रतिशोत के भावना के साथ या दुवेश्पून भावना के साथ कारवाई करने पर ना कभी मैं पहले सहमत था ना आज सहमत हूँ लेकिन ये बात भी सच है कि विपक्ष में रहते हुए हमारी जो विश्वस्नियत थी वो तभी कायम रह सकती है जब हम अपनी बात पर खरा उतरें पाइलट ने आगे कहा हमारी कथनी और करनी में अंतर नहीं होना चाहिए अगर कथनी और करनी में अंतर होगा तो जनता को लगेगा कि उपरी लेवल पर कोई मिली भगत हुई है इसके अलावा पाइलट ने दावा किया कि उन्होंने करीब सवा साल पहले मुख्यमंत्री अशुग गहलोत को एक चिठ्थी लिखी थी उस चिठ्थी में ये आगरह किया था कि हमें अपने वादों पर खरा उतरना चाहिए बीजेपी सरकार के दौरान हुए घोटालों पर आप कारवाई करनी चाहिए लेकिन उस चिठ्थी का उन्हें आज तक कोई जवाब नहीं मिला है आज से लगबग साल सवा साल पहले मैंने मुख्यमंत्री अशुग गहलोत जी को चिठ्थी लिखी उनको मैंने कहा उचिठ्थी मेरे साथ है मैं सामने हैं मैंने बड़े विस्तार से पूरे घटा करम का विवरेंड उसमें रखा और मैंने कहा कि हमारी सरकार को बनी अब लगबग साड़े तीन साल हो गए उस समय अब समय आ गया कि हम लोग अपने वादों पर खारा होत रहें जो आरोब हमने लगाए थे घहलो जी ने लगाए मैंने लगाए भू माफिया के शराब माफिया के खनन माफिया के 90P को लेकर ललित मोदी को लेकर खान माफिया को लेकर खान का बड़ा गोटाला हुआ था वो सारे पब्लिक डोमेन में है मैंने उसे आगरे किया था कि डेड़ साल बचाय चुनाव में और हम लोगों को, कॉंग्रेस जनों को ये दिखाना पड़ेगा कि हमारी कथनी और करनी में फरक नहीं है मैंने तमाम जो हमारी स्टेटमेंट्स थे जो हमने पतिकरियां दी थी जनसभाओं में, पैसवारता में जो और रोप लगाए थे वो सब उनको मैंने दिये और उसी कॉपी मैंने AICC में तमाम लीडर्शिप को दी कि हम चाहते ते संग्यानिस का लिए जाए ये पहली चिठ्थी मैंने लिखी थी 28 मार्च 2022 को उसका मुझे जवाब नहीं मिला तो फिर मैंने 2 नवंबर 2022 को एक और चिठ्थी लिखी उसमें उनको बड़ा विन्दमता साग्रे किया कि मैंने आपको पहले लिखा था ये ये प्रक्रण हुए यारोप आप में लगाए मैंने लगाए पूरी कॉंग्स पार्टी ने लगाए और जन्ता ने हमारी बातों को विश्वास किया तबी तो हम लोग जहां सिरफ 21 सीटों पर रह गए थी कि 2018 के चुनाव में 2013 के चुनाव में 21 सीटों सौ तक पहुंचे तो हमारी बात पर लोग ने विश्वास किया था चित्थी लिखे वे ने दो हज़ा दो नवंबर 2022 को उसका भी जवाब मुझे बिला नहीं एसे में अब सचिन पाइलट ने गहलोस सरकार के खिलाव 11 अप्रैल को एक दिन का अंशन करने का एलान किया है सचिन पाइलट के सार पार की लडाई पर आपकी क्या रहा है कमेंट सेक्शन में जाकर जरू बताएं बाकी बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहें वीके निउस नमस्कार वीके नूस राष्टर के नाम